ओम स्रीगने साय नमदूस्तू एश्टू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ अगस्त रविवार के रासी फल के बारे में की यह दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान देना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करीयर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के उंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके जड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोगे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जैंगे और रिष्टे में दोबारा मधूरत आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में शुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में व्रद्धी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए सावधान रहें घर के किसी बुजर्गों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तों साती सात आपको भी अपने स्वाभाव से इगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्य करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपुन कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए ज़्यादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गति विदियो पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परन्तु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परन्तु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तों बात कर लेते हैं जापकी लव लाइफ के शिरहने वाली हैं दोस्तों जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आज चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साती सात अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए स्तितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभाव न लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहूर बहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कारे छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कारे को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उमीद हैं दोस्तों साती सात कारे छेत्र में दूसरों के हस्तोचेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादे तथा वैवसाइक गतिविदियों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साती सात नोकरी पेसा व्यक्ति भी आफिस में पॉलिटिक्स के सि नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा वैवसाइक छेत्र में आपकी कर्षमता वैकाबियत की वज़े से क वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं अजा आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उर्जा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तंदुरुस्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तो आज का समय आपके स्वास्त के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदिशी निर्वत रहोने के बाद गाये को रोटी पर देसी घी लगा कर गुड के साथ भगवान शूरदेव का इसमनन करते हुए अवस्य दें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ह भगवान शूरदेव बहुत जल्द प्रशन होंगे आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे यो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलोक की प्राप्ती होगी और आपके सभी कारने बहुत यासानी से बनती चल जाएंगे दोस्तों आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान शूरदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशूरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना न भूलें धन्यवाद